पिजिकल एजुकेशन तयार है कपट्टी के लिए अंडर 21 गर्ल्स के टेगरी का फाइनल अब चुरू होने वाला है हर्याना के सामने होने वाला है हिमाचल लेकिन आपको बता दे अंडर 21 गर्ल्स के बाद अंडर 21 गोईस का भी फाइनल होगा तो दो फाइनल आज आपकी पेशे किदमत होंगे इससे पहले दो फाइनल हुए हैं अंडर 17 के दोनों हर्याना ने जीते यहां भी हर्याना चुनौती पेश कर रहा है अंडर 21 गर्ल्स में और सामने है वो ही माचल इसने सीजन वन का अंडर 17 फाइनल जीता था हम मौजूद है सुनापूर के वड़ ही खुबचूरत नाइपी ए में रविकान सिंग के साथ में हूँ सुनील तने जा Good afternoon to all our viewers and as we get for all the action here on the Kabati mat this is third final that Haryana has featured and they are playing all four finals they have enough to get four goals Himachal प्रिशों इस्टे पुड़ प्र लूग च्छलंग बीत असान तमिल्डू आप ए य। राधा एए और याद रखिये, करनाटक, राजस्थान और यूपी बहुत अच्छी टीम्स है तो दोनों ग्रुप्स की टॉप हर्याना और हिमाचल फाइनल है तो रभी कहना गलत नहीं होगा कि अडर ट्वेंटीवन गल्स में दो सरवश्रेश्ट टीम्स एक दूसरे के सामने हैं यह बोध टीम्स नेवाट इंट फार और थी माच्छे वन इन न लीग स्टेज एंड बेंट आइन वीड रेडर आई शुप्स्टी डोगरा थे आइन अजेवी टिक्षा थाकूर शॉड़ देवेंटी लीड रेडर्ड़ एड स्वीटी दोगरा थे आइंड व्लाइट बा और जैसे हम बात कर रहे हैं कि हर्याना हमेशा से कबटी का पावर हाउस है चाहे गर्ल्स कैटेकरी हो या बॉइस हो उनकी टीम देख लीजिए आपको नजर आ रही है अंतिन कुमारी जो की दाधरी से है उसके बाद रेशाली है मुसकान मलिक टीम की कैटन है जो की सोनीपत की रहने वाली है भैंसवाल से इनका संब्ध है जहां से सुनील और परवेश आते हैं पूजा, रचनी, प्राची और आर्ती इनका साथ दे रही हैं आर्ती शर्मा भी सोनीपत से हैं, जूनियर नैशनल गोल्ड मेंटलिस्ट और अगर बात करें प्राची की तो वो भी सोनीपत से हैं और सीनियर नैशनल और इंडिया कैम अटेंड करके आई हैं हर्याना की इस टीम में तीन प्लेयर हैं, जून्हों ने सैफ गेम्स के इंडिया कैम्प में हिस्सा लिया था तो इतनी मजबूत हर्याना के टीम, जो इंडिया खेलने के लिए गावेदारी पेश कर रही थी वो अन्टे 21 गल्स खेलों इंडिया यूथ गेम्स में भी टीम के साथ है इलेक्ट्रिफाइं आक्शन भावना ठाकोर हमाचल की पहली रेट कर रही है लेफ्ट रेडर है भावना ठाकोर सीनियर नैशनल्स खेल चुकी है अंडिर 21 तीम में आने से पहले ही सीनियर नैशनल खेल चुकी है हेमाचल के लिए तोनों टीम्स में अनुभव भरा हुआ है और हेमाचल खास तौर पे गर्स कहते गरी में हमेशा से मजबूर टीम रही है आप बात करें पूजा ठाकुर की आप जो की एशन गेम्स गोल्ड मेडलिस्ट है आप बात करें प्रेंका नेगी की जो विलासपूर स जो विल जिए ऊंट खिए इसक्ति याग पहला ओई लिने में कामियाब on the center to pick up the first point so Haryana have got off to a flyer now the 90 seconds of action bonus attempted but immediately taken out the match will reduce to five now so bonus not available later है Haryana के लिए प्राची बेनिवाल जो की senior national खेल चुके हैं जर्सी नंबर 8 जर्सार देखें लिप पूर्मेट होनी जरूरी है कबटी कबटी खेना जरूरी है अमपायर को आपकी अवास गानी चाहिए अमपायर आपको signal करते हैं कि louder louder ये match भी छोटा है girls category में हमेशा जो match का size है वो 12 by 10 का यानी 120 square meter का रहता है boys में 13 by 12 का रहता है और boys का final इसके बाद होगा अंशुल अपनी टीम के लिए अभी भी पहले point की तलाश में है अंशुल शिमला के वास्त है और पहला point लेने में कामियाग smart work there by अंशुल showing good footwork so हमाचल open their account there you see that was the surrender his head got the touch earlier Pooja Kajla Pooja Kajla Pooja Kajla पिछले season में under 17 team का हिस्सा थी हर्याना के लिए अब प्रमोट होकर under 21 team में आ गई है और इससे पहले एक point इनके नाम already आ चुका है Kabaddi Haryana and Kabaddi almost hand in hand they've already picked up two goals having won the under 17 girls final 25-20 against Tamil Nadu and the boys under 17 final have won 42-26 in a one-sided final against Rajasthan so two gold medals already for Haryana meanwhile Himachal draw level Bhavna Thakur ankle का जहांसा दिया left corner ने ankle hold करने की try की तुरंट वापस आगई Bhavna Thakur point लेकर 2-2 की बरावरी है अभी शुरुआत हुई है 15-15 मिनट के दो हाफ right corner का ankle hold बाही मस्बूत well done Himachal Pradesh well Himachal that grip was almost like a vice so Himachal going to the lead for the first time in this match we've got almost 4 minutes of action completed there you see that grip on the ankle Raider had absolutely no chance to escape so Haryana reduced now to 4 players on court this is Sweetie Dogra जो शिम्ला से है और इससे पहले आपको Season 1 खेलो इंडिया Season 2 खेलो इंडिया में खेलती दिखी है Under 17 से Under 21 तक और Senior National में भी Agency No.10 Sweetie Dogra पाटिसिपेट कर चुकी है पर्फूट किया बड़ा हित अगड़ा जबरदस्क मुस्कान मलिक अपने सारी टीमेट के चेहरे पर मुस्कान लाई है Very very cleverly done because one thing you gotta watch out for in a pursuit is no other teammate is going in we've seen that happen earlier the retreating raider is slightly off trying to recover from the raid that's a time when they are at their most vulnerable that is three all under 10 minutes remember it's a 15 minutes each half in this contest and already is proving to be a very very tight one went for the knee and then hailed on on the bonus line remember the red line is the bonus line at the moment not active for haryana because there are only five defenders in court for himachal six or more defenders have the bonus line in business the second red line the center line is also red black line is a balk line we keep explaining that's the minimum distance the radio is required to travel every day without getting a touch and this time a touch has been claimed right in protesting to a right corner partner she couldn't get in deep enough one point one point two one point one point one point retrieval was not good enough and one point one point and one point स्वीटी डोगरा अंदर आ गई है तूट प्लेयर ने इसी प्लेयर को पर्सूट करके आउट किया था लिकिन सबस्वीटी थोड़ी चौकननी थी बड़ा करीबी मैच शुरू हुआ है पता चलता है हर्याना ने भले ही अपने तक्रीबन सारे पिछले मैच बन साइड जीते हों लेकिन ये फाइनल है और हम आपको बताती आ रहे हैं कि हिमाचल की टीम गर्ल्स केटेगरी में हमेशा सही बहुत मजबूत रही है प्रवाइन प्रेवंट ये प्रेवेंट अपने ने प्रवाइन प्रेवाइन आपश्टर ने यूपी को हराया वन साइडे मुकाबले में अठारे पॉइंट से तीन तीन प्रों कबड़ी स्टार उनके पास हैं शुबम शिंदे हैं ताना जी सौरब ताना जी पातिल हैं पंकज मोहीते हैं लगता नहीं कि हर्याना को वहां आसानी होगी यहां भी आसानी नहीं है एक ही पॉइंट की लीड है उनके पास अंडर सेवन मिन्स तो गो इंद फिर्स आफ सिस्टेंटर उनकोट्स बोनस अवेलाब इस ताइमर्ड वेरी वीक अटेंट तो होगी यहां प्राइब प्राइब यहां प्राइब यहां प्राइब अडवास्ट फुर्ट कुंगेट अग्रिप लीड नाव टू फॉहर यहां प्राइब पहले राइब कवर को जहांसा दिया फिर एक दम से टान करके लेफ्ट कॉर्णर को रुनिंग हैं टुच किया हिमाचल को एक पोइंट मिला है और नमबर त्री वेशाली चौधनी को यह रुनिंग हैं टुच यह देखिये राइट को राइट कवर को जहांसा देके तुरंत टॉर्ण किया और फिर लेफ्ट को टॉच किया यह स्वीटी डोग्रा के अनुभव का कमाल था हिमाचल की कोई भी टीम हो और महां को ठाकूर अट अटाओ टॉच भी टीम हो और बहाँ अग। करते ना दिखे यह नहीं हो सकता सीनियर टीम से इंडियन टीम के कैप्टन और लिजन बनने का सफ़र पत्व शुरी हजे थातुर में टै किया है और यहां रेडर लगातार पॉइंट ही रही है इस बार हरणा की बारी है कम से कम दो पॉईंट की यह रिड्य है मुसकान मालिक बगनाई वी अ EL वाफ एचेन चेयर लिए इसले की अरण है में देखने को मिलते हैं पर आपके बिल्कुर सही सब्सक्राइब किया इंडिया टीम कंटेंडर मुस्कान मलिक पहले ही इंडियन टीम के कैम्प में पार्टिसिपेट कर चुके हैं और ये भी जो रेड में है प्राशी बेनिवाल ये भी सैफ गेम्स के लिए इंडियन टीम के कैम्प में थी सीनियर नैशनल खेल चुकी हैं उनके साथ साथ पूदा गाजला इंडियन टीम के कैम्प को अटेंड कर चुकी हैं तो तीन प्लेयर इस टीम की इंडिया केस का पहुंच चुकी हैं अंदाजा लगाई है कि पी मजबूत है हर्याना की तीम वाल बटी मार्चल इस बडूब रोल ओव पानी दिम ए रियल तफ फाइट अ क्याज भी में थाइट and it is Muskan Malik in action once again shot number 4 flashing the danger sign shot number 4 दिखाया अपना जोर और right corner ने जब initiate किया left corner का तुरंट support आया दोनों तरफ से C formation का defense था जिसमें साटशी ठाकूर को बाहर जाने पे मजबूर किया और अब हर्याना हिमाचल पर pressure बनाता देख रहा है just over 3 minutes to go for the half time three points a lead but three point lead does not three points lead for Haryana Muskan Malik will pick up that point this time very weak defending not the normal Haryana much wanted point this was ankle hold की try left in की तरफ से की गई थी लेकिन भावना ठाकूर टीम की main raider है और यहां बिना struggle के दो player बाहर यह line empire बहुत ही busy है इनका नाम शशी प्रभा है रवीक कल भी इन्होंने तीन plays को line out किया था आज भी दो players को line out कर लिया है मैं कहता हूँ कि आगली बार player कहेंगे कि प्लीज इन्हें मत हमारे पीछे line empire बनाई है दूसरी टीम के पीटे बेरिये देखिए एक player का balance बिगडता है तो साथ में chain खिलाडी की जिमेधारी है उसको अंदर कीचना अंदर कीचना तो दूर की बात थी वहाँ अंशुल खुद line से बाहर निकल गई सो हिमाचल now reduced to three players super tackle on जरूर होगा रवी लेकिन एक all out का खत्रा भी हिमाचल पर है हर्याना विल डेफिनेटली वांट तो turn on the screws now 11-7 for हर्याना 19th time of week झाट जरूर वांट लेफिने वांटकिस तक्राइड लेफिने लेफिने है कि टूरूर जाट जाट था टारूर्टी लेफिनेट थैंडों हिमाचल saw the left corner fall lose a balance went for a touch this time do touch day Queen again and this time no mistake from Sakshi Dobra साक्षी डोग्रा ने सूपर टैकल किया रिवाइब होकर स्वीटी डोग्रा अंदर आई और स्वीटी डोग्रा को ये तक्रेबन असंभव सा दिखने वाला बैक ये वेस्ट फोल्ड इन फैक्ट लेफ्ट को तरफ से किया गया थोड़ी दिर के लिए अपनी पीट दिखा दी थी स्वीटी ने तो अबाट पावर बर प्राची बेनिवाल इस टाइम नोट अबल टेक आप शाक्षी डोग्रा नोट अबल टेकर रोण वन पोई डर्याना तो ना हमाचल रिदू से नहीं करनी होगी अंजू देवी रेड में हैं अंजू देवी बिलासपूर से हैं सीनि बोनस मिला है आखरी आधा मिनट समभवते आखरी रेड हमाचल को ओल आउट बचाना है हमाचल को ओल ए आच बच्छी बेनिवाल喔 कि अच्छी बीड देवी पनीवाल आच्छी था कर आच्छी जाओ रेड रेडर भीना टीच्छात हाकूर taken out so bonus in go Himachal's way but the all-out also affected on the stroke of half-time so all-out affected by Haryana and now the lead definitely with Haryana in a comfortable position 17-11 जबर्दस खेल है Haryana का Himachal के defense को उनकी main raiders को खास दोर पे Sweetie Dogra को चलने नहीं दिया गया है पहले हाफ के आखरी raid में all-out भी inflict कर दिया गया है यानि की सीधा सीधा पराची को दे रखा है पराची बेनीवाल को दे रखा हिमाचal के tackle point 0 एक super tackle भूलके अभी गेंट सेरेक्टी है इनका भी एक भी tackle point भी है हर्याना फिजाना पेस्टेटी अशागे प्रज़्डेश एक भी एक बाची बीज़्स स्थेशने के लड़्ड़ टानी चाना आखथेए हर घर्याना है 17'11 वाहते है फदेटिट ऐ Judith प्रदेश कि भथका सबसरी नगर कि भी इधसे कि अईनेना है को पोड़िशन सबस्टेजब इसन प्रिश्वकि शॉड़ेगा है। इंगर चाहरता इंगे इत हैंप्धल के ग संप अफन फंटर कि थी तेने । and certainly had a lot to do as they progressed good contributions from the right corner there Sakshi Dogra but pickings were rather meager and there you see Muskan Malik once again in action Sakshi Dogra but pickings were better but this is number four Raid in the same way, defense in the same way, Muskan Malik Sakshi Dogra but pickings were better, but this is number four, Raid in the same way this is number four, Muskan Malik, senior national player India camp तक attend कर चुकी है और इनके खेल में वो confidence दिखाई देता है Haryana ने इससे पहले under 17 boys में gold लिया, under 17 girls में gold लिया gold की hat-trick क्या वो कबड़ी में यहां पूरी कर पाएंगे second half on the way with Bhavna Thakur there Himachal Pradesh got to come back and come back fast but no, Haryana defense has very very different ideas picking up the lead raider very early इस बार काम किया, right-in ने अंतिम कुमारी ने dive लगाई थी और Bhavna Thakur जो Himachal की lead raider है वो पिलहाल bench पर है Sakshi Beniwal ते, Prachi Beniwal पेगे पादन he's been doing a lot of trading remember after this one it is Haryana vs Maharashtra for the under 21 boys Kabandi gold so Haryana featuring in all four finals they won two of them तर्ड बन लुक्स लाइब रहा है हर्याना का डिफेंस एकदम बोनस और बॉक लाइन के बिलकुल बीच में उसी से उनका कॉंफिदेंस पता चलता है रेडर्स पॉइंट ला रहे हैं हिमाचल की मेन रेडर बाहर बैटी हुई है भावना ठाकुर स्वीथी दोगरा उतनी अच्छी फॉम में आज दिखी नहीं इस आपके सामने जलसी नमबर टेन एक प्लेयर जिसने ज्यादा प्रभावित किया वो टीम की राइट कॉर्णर है स अब उनको दूसरी पोजिशन पे भीजा गया है साक्षी दोगरा फिलहाल राइट कॉर्नर पर नहीं है वहां पर साक्षी ठाकुर हैं तो कुछ चेंजिस हिमाचल की कोच मेरा वर्माने हाफ ताइम में किये हैं what they do need to make changes and make them faster is 2 minutes already intact sweetie Doga a little of color in the reading department today has been the target for Musa ngelik in once again Musa ngelik is the one who gets the ankle bonus point Musa ngelik Rade it out one point Hagana और उसके बाद लेफ्ट कवर ने आके डैश किया राइट कॉर्णर लेफ्ट कवर का कॉंबिनेशन अगर आप में सीखना है तो ये बहुत अच्छा उधारन था सुवीटी तक्रीबन निकल जाती अगर लेफ्ट कॉर्णर आके डैश ना करती पॉइंट मिलेगा मुसकान मलीक को शाबाशी उनके लेफ्ट कवर को भी मिलेगी प्लिटीफ मेंदेशन अगर आप में तो अच्छा ना करत बहुत अच्छा ना करता है start picking up the slack अंशल इससे पहले स्कूल गेंस में खेल चुकी हैं सब जूनियर नैशनल में खेल चुकी हैं पिलहाल राइट इन पर हैं बोनस इस समय ओफ है और डाइव लगी राइट कॉर्नर से साक्षी ठाकुर वेल डन वान पॉइंट हिमाचल प्रदेश प्रविग क्रूशल पर सेवन पॉइंट पर हर्याना फिर से लगातार अंशल रेड में हैं उनकी दूसरी रेड है पिछली रेड में खाली हाथ गई थी ये रेड अगर एमटी रही तो अगली रेड डूओ डाई आएगी जो आने वाली है फिलहाल बोनस ऑन हर्याना के लिए और उनकी सबसे खतरन प्लेयर इस समय रेड में हैं नाम है मुसकान मलिक कर गयोग C unity and it but this is gonna be a doua die rade for हुमाचल प्रदेश वकोगोग कर दोगे युकेट अट्री सुक्सेसि एंपी रेड जैनोड टर सिंटवागोगो तो यह Super Raid है presents Duodai Raid में भाबना ठाकुर पासे पलत दिये हैं यह Super Raid है हिमाचल के लिए दिरूट लुटकी ठी पोईंट इमाचल प्रदेश Duodai Raid टा अब प्रफेंस तो सिञत और पाफेंस तो से वैड़र But then the defense was over-eager and paid the penalty Three points there for Bhavna Thakur and Himachal Have they bounced back? Looks like Ravik यहां bonus दे दीजिए Touch point मत दीजिए क्योंकि हर्याना के पास अब 3 ही खिलाडी बचे है एक super rate अभी हुई है Bhavna Thakur की तरफ से Jersey no. 3 जो कि मंडी से आती है और यह है वो rate जिसने इस मैच में हिमाचal को मजबूती से वापस लाकड़ा किया यह कबडी का खेल है एक दो rates में पूरी सूरत बदल जाती है दो प्लेयर बाकी है हर्याना के पास और हिमाचal ने अगर यहां अगली दो तीन rates में all out दे दिया वापसी तो हाला कि हो ही चुकी है लेकिन उस वापसी पर मोहर लगाने का सबसे बहतरीन मौका है उनके पास विप लापसी तो प्लेयर उन प्रेज निदी धषिती प्लेयर बाकी है पर ओल आउट पहले हाफ में हिमाचल ने कंसीड किया, दूसरे हाफ में दिया और वापसी उन्होंने कर ली है, हर्याना की लीड एक ही पॉइंट की बाकी है अपने पॉइंट से एक पॉइंट है, बाकी बाकी है जबर्टस कॉंभिनेशन डिफेंस फर्याना का, बापना थाकूर बाकी है तरहाय तो होड़ बगए बदाग ड़ाट टाक मुस्कान मलेक दिन फॉर्म आप ग्री बड़ाए तो पूजा आगे ती रेड में पूजा चाजला अटर सेवं सेवं टीज़ ए यूद के पास है जुनियर शानल जा दीज़ अट पास है और एक पुईं पास है वन पोई अर्याना सिंगल टैकल इन दे अमेडल वॉन्ट वरक एग अच्छु दो देवी शुद लॉठ वी एठ टॉप अंतिम कुमारी स्वीटी दोगरा टीम के सबसे एक्सपेरियंस प्लेयर क्या टोटच किया जबर्दस चाहसा दिया राइट में टोटच किया लेफ्ट कवर को अजब टीम वापस लोटी है इतने मुखकिल से इध्वास टैकल करनी के जरूवत नहीं है रवी 6 minutes plus remaining on the clock 3 points the lead for Haryana Himachal has got everything to play for they can avoid those mistakes in defense the raiding department is working very well at a super raid as well 25-22 Haryana and after this game we will show the final of the under-21 boys where Haryana will be thrown from the maharashtra remember that 2 gold medals have been in Haryana's game under-17 boys and under-17 girls in 4-4 finals and there is no surprise well after all it is game of Khabaddi where Haryana is one of the powerhouses alongside maharashtra both in the men's and women's section long raids by Haryana playing on the do or die raid remember 3 successive empty raids are not allowed Himachal has got to do the attacking because they are the ones who need the points desperately under 5 minutes remaining in the 15 minutes second half raid Rade Sakshit Thakur which was on the right corner you can see Khabaddi Sakshit Thakur Mekak Thakur and this is the three players Mandi Kuchh player Shimla and Khabaddi and if we have to talk about Men's Khabaddi Shimla Mandi Vimalaspur and these powerhouses come on in this Mekak Thakur Surly the net being cast is really wide in Himachal in Mekak Thakur and this is not a very big state clock that is not a very big state clock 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 होती है एक दम भूल गई प्राची बेनिवार कबड़ी आप भारत में किसी भी स्तर पर हो उसका पहला स्वर्णिम रूल ये है कि 30 से किन्ड खत्प होने से पहले आपको मिड लाइन क्रॉस करके अपने साइड वापस जाना है दोंड़ी किसी किसी है किसी तरुप स्च ե punch है किसी आपको दॉस सब़ाइन विश्य किखizione बोनस बना लिया है एंपायर सास्मितादास की हरी जंटी मिल गई है आई ये देखें क्लियर बोनस है और टुछ भी है रभी स्वीटी डोनस भी दिया गया स्कोर बराबर होगा अगर स्कोर टाई रहा तो तीन तीन मिनट के दो हाफ का एक्स्टा टाइम खेला जाएगा स्वीटी ने रॉंग फुट पकड़ा दोनों तरफ से सपोर्ट आया और बहुत देर बाद हिमाचल की तरफ से कोई अच्छा कॉंबिनेशन टैकल देखने को मिला भावना ठाकोर तीन रेड में तो टोटल आठ पॉइंट इन अपने तीन को दिलवाय थे आल आउट समेथ जिससे हिमाचल की वापसी हुई हर्याना तकरीबन 10 पॉइंट से आगे थे लग रहा था एक अठान जीत होगी लेकिन भावना ठाकुर ने टीम को वापसी करवाई है दो मिनट से कम का टाइम बाकी है क्या हर्याना कबड़ी में गोल्ड मेडल की हैट्रिक पूरा कर पाएगा या हिमाचल प्रदेश जिस तरह से लगातार गल्स कबड़ी में अच्छा खेलता आया है गोल्ड वापस लेकर जाएंगे शिमला और अब चुकि मुसकान मलिक बाहर है रवी रेगुलर राइट कॉर्णर नहीं है हर्याना का डिफेंस भी उतना मजबूत नहीं है हालां कि चार के डिफेंस में पॉइंट लेना भी आसान नहीं या माचल चूज तो सिट बाग डिन्ट वाउन टेक इनी रिस्क आरती रेडिंग फॉर हर्याना बोनस अवेलिबल बद चार लिफेंस लिफेंस लेफ कॉर्णर से अप कर सकते हैं कहां आट पॉइंट से पीछे थे कहां आपने वापसी की स्कोर बराबर किया हर्याना को ओल आउट दिया अचानक से हिमाचल के खिलाडियों की बॉडी लेंविज बदल गई है यह दूओ टाइ रेड है यहां लीड मिलने वाली है हर्याना को एक पॉइंट की लीड मिल गई है फ्रीटी दोगरा है तो टेक देख टेक देख शी अट दो टेख टेख पर बोनस लाइन बिकापनेफेंस लिफेंस को चाहिए कि रेडर को अटेक कम करे प्राची बेनिवाल है प्राची बेनिवाल ब्लॉक या बोनस मिला जी नहीं स्कॉर परावरा है बोनस नहीं मिला प्राची को और स्कॉर 27-27 है अगर टाइ हुआ मुकाबला तो एक्स्टा टाइम में जाएगा ये खेल रवी एक रड़ आई कि बिलकुल और अधर बोनस ऑन होगा साथों की साथों हिमाचल की प्लेयर अंदर है एक बोनस का अटेम्ट करेंगी क्या जी नहीं उन्होंने उल्टा हिमाचल की एक रेड़ बुल वाली है किया टाइम खत्म हो चुका था सासमितादास मैच रेफरी ने कहा टाइम खत्म हो गया था लेकिन ये मैच खत्म नहीं हुआ है 27-27 की बराबरी का अर्थ ये है कि ये फाइनल भी अब एक्स्ट्रा टाइम में जाएगा यानि कबट्टी और देखने को मिलेगी रोमांच और ज्यादा सर्चड़के बोलेगा दो गल्देज तो a golden raid golden raid means toss the team that raid scores the first point wins and there the big big difference is that the block line becomes the bonus line both captains being summoned by match referee Sasmitha Das of Odisha 27 27 is what they finish at the end of regulation 30 minutes 15 minutes each half not able to separate the sides but uh so it must be said that uh himachal have shown great fight there were six points down at halftime 11 17 was the score and then they fought back inflicted an all out on haryana and now taking this final into extra time himachal ka contention abhi apne dekho bilkul ek dousre half main fact ravi ek time 9 point ki lead tak bang gai thi haryana ki लेकिन अपनी तीन ही rage में लगातार 8 point total अपनी team को दिलवाई भावना ठाकुर ने all out दिया हaryana को और इस match को extra time तक जाने में मजबूर कर दिया है match referee सास्मिता दाज ने दोनों coach इस चर्मिला और हीरा वर्मा को रूल बता दिये हैं इसको fresh match की तरह treat किया जाएगा coach चाहें तो अपनी starting seven भेज दे चाहें change करके भेजें तीन तीन मिनट के दो हाफ होने वाले हैं वाकी रूल वही रहेंगे both teams will start with a full complement of seven players on court with seven that's up to the coach and the manager to decide they can keep changing three minutes each half in extra time and if calls are still level we go into a golden grade where the team that scores the first point wins big differences that the fork line becomes the furnace line as well अगर चे मिनट के दो हाफ के बाद भी score बराबर रहा तो चलिए हर्याना extra time की पहली रेड रेड हो रही है प्राची बेनिबाल के तरह जिनोंने regulation time के आपरी रेड की बावना थाकोर जफिनटली अपरी बेरी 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 स्ट्रॉंग के लिए यहां तक पहुंचाया है यह कीम्ती पॉइंटी पॉइंटी बिलिया है यह स्वीटी डोग्रा है दूसरे हाफ में कहीं बेहतर खेल दिखाया इंफाक एक टैकल भी किया था बश्चाया है रिचा प्रकी बपॉइंट प्रक्रश्मला थाफ्चोर्णी था प्रक्रश्मला थाफ्चायप है वायए भी क्या सथमिला है विर्कुल मिला है फुजा काशला पॉइंटी लेगाय है mistake by Anshol went for the ankle when she was not in range there you see very weak she's already on the weight is backwards can't get a grip there single hand attempt on the ankle so first position is a goal is to get a grip there and the weight is also on the left in the right corner Muskan Malik which is not the same goal is to keep an eye on Muskan Malik who had taken it out in one of the pursuits early in the first half but at the moment अद्ट टाट शोय नाब बार्द वारत का शेरियना बार्क आ प्रियना वारत का शुछ था फिर फिर्ट गार्ट सांट दिए लीड दो निग्स डॉट्स आप जो बार्द आप यूण ड़्टोर फिर्ट ठीटंग्स्ट ने नमबर तीने नमबर आठ को टीम की मेन रेडर को बाहर किया है ये एक चकुर रेडर की निशानी है अटक लिया विरोधी टीम के रेडिंग पावर पर एक्निट बाकी पूजा काज़ा दिस्टाइन चाम बाक विदा पॉइंट तुक आउट साक्षी ठाकुर वाज़ दिर राइट कोना विंट फॉर एंकल होल्ड मिस्टेट कम्प्लीट लीना भावना ठाकुर कैंग शी कीप हिमाचल अप्लोड अगर दोनिस मिला तो स्कोर बराबर होगा पचा सेकेंड बाकी हैं यानि कि दो रेड्ड या तीन रेड्ड तक हो सकती हैं यह पॉइंट लेना ज़रूरी है क्योंकि इसके बाद हिमाचल की मैक्सिमम एक रेड़ आ सकती है उससे पहले हर्याना ने अगर अगली रेड़ में पॉइंट ले लिया बोनस मिला स्कोर बराबर हो अगराना साक्षी डोगरा मेक्स अमिस्टेक वांस तो पुष्ट प्लेयर बाक टू रेड़ अगली रेड़ तो गोल्ड रेड होगी दो पॉइंट ले तो इन अभी हाफ और आना वाती है इस हाफ के अंत में क्या स्कोर बराबर होगा टूनिंग हैंट ट्राइ की है तीन मिनट का एक हाफ बाकी है उसके बाद विजेता का पता चलेगा पहला हाफ का पहुआ है एक्स्टा टाइम का और अभी तीन मिनट का खेल और बाकी है आफ झाले व्हाम का तीन मिन्ट का अचर में अभी है लृई टूली तो टूनि बाकी है इनगे डिश्क हैंगा और तापूर हैंगा आफ वहंगार ढाफ ताबडी तीन टो बाकी हैंगा चानि भूसका अवाफ पलीज एच्टा फ्यावडंगा व्हाट झार्टा लवाट प वुष्कान मालेक hasn't been raiding too many in either. Scores 31-30 in favor of Haryana, looking for their third medal from the Kabaddi Arena. Remember 21 disciplines feature in the Kelo India Games 2020. 20-20, beg your pardon, thanks for the correction civil, we got some new comers as well like cycling which will be on the television screens tomorrow, Tuesday, another new entrant is Lawn Bowls, but the action has started. आज शाम को relay race होनी है, 4 in 200 meters, वो देखिएगा, कल से cycling, वही कमाल का केल है, रवी कान सिंग बड़े excited है, उसके लिए और हमारे दूरे दूरे बादी सिधार पाने भी. फिर आपको volleyball दिखाएंगे, उसके साथ wrestling दिखाएंगे, एकी दिन सारे final होने है, basketball हम देखेंगे, football पहली बार आप Halo India Youth Games में live देखेंगे, और boxing, कौन भूल सकता है, swimming, aquatics, बड़ा मज़ा आता है, swimmers को देखते हुए, अभी बहुत सारे खेल आप live देख पाएंगे, Halo India Youth Games म क्या हर्याना कबड़ी के गोल्ड मेडल के है ट्रिक पूरी करेगा, यही माचल ले उड़ेंगे खिताब, तीम मिनट का खेल बाकी है, जाप चालेंगे, बाब में टाकर बाब में टाकर बंस अगें रेडिंग, एक लिए रेडिंग, देख अन्तिन कुमारी इज एज एज लिंप इन तुमच अवक्शन, लिंप इंग देख लेडिंगे, देख लेडिंगे, बाब बाब लुट कर शक्ते हैं लेकिन वहाँ इन पर हमेशा एक में रेडर मौजूद होता है, तो उन्हें मालूम का पॉइंट कहां से मिलेगा, स्कोर बनाबर है, और क्या गोल्डन र लिंप लोग्दी मिलेगा, स्की बनाबर हैं, जेख लोन से अवेशान पार्य नच बनाबर, हमाचल भाई खाँका है, रूमाचल यूथाओप लेडरींगे, तो यूद में लग़गे, उन्हेचान धवेशाप्वाचा उन्हें इन चेसिएंगे, तो इंहें तो एंहें जाली चौधरी ने लेफ्ट कवर से जबर्दस सपोर्ट दिया, दो मिनट का टाइम बाकी, दो पॉइंट के लीड हर्याना के पास, कि माचल के लिए एक अच्छी खबर है, कि अब बोनस आफ हो चुका है, लेकिन उनकी में रेडर बाहर बैटी है, और उनका रिवाइवल में नंबर दूसरा है, दो प्लेयर हर्याना क्या उठ होंगे, तो ही अंदर आएंगी भावना ठाकोर यानी कि अब स्वीटी दोग्रा को रभी रेड में पॉइंट लाने होंगे एक मिनट से थोड़ा सा ज्यादा टाइम बाकी है और हर्याना को जी इतकी सुगन दाने लगी है पूरा टाइम लेंगी अब प्राची बेनिवाल पूरा एक मिनट बाकी, यानी कि इसके बाद हिमाचल को एक रेड यकीनी मिलेगी, मैक्सिमम दो रेड मिल सकती है और हर्याना को सिर्फ अपना डिफेंस टाइट रखना है, तीसरा गोल्ड मेडल कबड़ी का हर्याना को मिल सकता है हिमाचल को अगली रेड में कम से कम दो पॉइंट चाहिए, उसके अनावा कोई चारा नहीं 27 seconds taken out in that single raid by Prachi Benival, now Sweetie Dogra has got to do something she can't end that raid empty-handed because, oh she claims a touch on Vaishali Chaudhary and Kevan Vaishali Chaudhary is to go out, so now the defense of हिमाचल has to pick up a point to push this match into a golden raid ये इस मुकाबले की आफरी raid होने वाली है, जहां Prachi आई है अगर उन्होंने बॉक लाइन क्रॉस की और वापस चली गई तो हर्याना जीत बन गए ये डूओ डाइरेड है, और लेफ्ट कॉर्णर का क्या तच हुआ क्या तच हुआ, पिल्कुल हुआ हर्याना ने तो पॉइंट की लीड बना ली है, डूओ डाइरेड में लेफ्ट कॉर्णर ने टच किया है पैर को ये जरूरी नहीं था, हिमाचल को एक रेड और मिली है दो पॉइंट मिले तो गोल्डन रेड आएगी अगर दो पॉइंट नहीं मिले हिमाचल को, तो हर्याना को गोल्ड मेडल मिलने वाला है बोनस बोन दू, she needs to get a touch more than one, but she cannot escape once again, the right corner and there you see Bhavna Thakol sitting disappointed at the bench and there you'll see the referee, Sasmita Das, signalling the end of the match along with Rona Krawal, so Haryana pull it off, 35-32, 8 extra time gold medals की head trick बना ली है हर्याना ने Kelo India Youth Games 2020 में Under 17 boys, Under 17 girls के पाद अब Under 21 girls का gold भी हर्याना की जोली में आया है ऐसे ही हर्याना को देश में कबटी का power house नहीं करा जाता लेकिन उतनी तरीफ हिमाचल प्रदेश की खिलाणियों की भी होगी जिनोंने 9 points से पिछडने के बावजूद मैच को extra time तक ले जाने में सफलता हासिल की भावना ठाकूर सुपरस्टार बनके खेली अगर स्वीटी जोग्रा से थोड़ा और सपोर्ट मिलता रवी तो यहां कहां नी बदल सकती थी हर्यानल 35 मंवाचल 32